सब संताम हात्मा ने एस संसार नो दुखांदी नगरी या दुखांदा करकर के बयान कीता है क्योंकि एस दे अंदर ना राजा सुखी है ना परजा सुखी है ना और्थ सुखी है ना मर्द सुखी है ना कोई पसु सुखी है ना कोई पंशी सुखी है सानु पता ही है कि जितने वी सानु थोड़े बहुते सुख नजर दे वी चौंदे है इस सारे आरजी और टम्परेरी है पतानी दुख वेच का तबदील हो जाने है दुनिया दा तुसी देख लो किस तरह बच्चा पैदा होंदा है वो बे सहारा होंदा है एक मास दा लोथला होंदा है वो अपने उक्रों मक्षी नहीं उड़ा सकदा पासा भी नहीं ले सकदा गा ओ माता पिता दे सहारे ते होंदा है उन्हा दी मरजी है उदी अच्छे टंगना परवस्करन मरजी है तो गल्त तरीके ना करन लेकन ओ बच्चा उन्हा उपर कोई श्कायत नहीं कर सकदा और उन्हान तो कुछ भी नहीं विचरा कर सकदा गा सब उना दे रेम ते शड़्या जन्दा है अगर उहो बीमार है माता पिता दी बुद्ध जो है वो कमनी कर दीगी डक्टर कोड़े ले जाने है वो भी अनदाजे ही लवदा है के टेड़ पीड है पता नी सेर पीड है कई दफा बमारी कोई हुंदी है दुआई कोई दिती जन्दी है और उस बमारी दे विच दुआई जड़ी है और जाफा कर दिन्दी है बाल पना जड़ा है ते भी बड़ा दुखदाई हुंदा है दुखांदा कारी हुंदा है ज्यादा सी बड़े हो जाने है सानु पता ही है माता पिता सानु सकूला काल जां विचे पेईदे है बच्चा हो थे से मैं से मैं जानदा है क्योंकि उस्तादा दा ढर बहुत जादे हुंदा है एक जम दी शकल विची समझदा है क्योंकि बच्चे नू पता नहीं हुंदा के पढ़ाई मेरे पविच्छनों बनाएगी जाए किनी एक अच्छी हुंदी है जदो जुआन हो जाने है सानु पता ही है के जुआनी दा नशा किस तरह सानु बे चैन रखदा है ना दिन नु चैन है ना रात नु चैन है पिशे बकार जेडे है अगदी तरह अनसान नु तरफोंदे फिर दे है जुआनी दी जडी वस्ता है ये भी दुखदाई हुंदी है बड़े पाजन दा है सानु पताई है के किस तरह सारे शरीर दे अंग जडे है ओ दुखन लग जन दे है कारद्यानु कहने जड़्टरानु कहने अलाज करो अखाгов अड़ जवाव दे जानी है क sovereignty तो सुनों हट जान्दा है जवान तो तुथलाओं लग जान्दा है और ज़ड़े गोडे गिटे है ऐस दुखन लग जान्दे है ओदों परमात्मानु याद कर दे आ ना था बचपने ज़ा परमात्मा याद कर दे आ जुआनी जीता करना ही की सीगा और बटे पेविडे होन असी रुसे रपनू मनवन दी कोशिश कर दे हैं खुद सोच के देख लो जदो ओस मालक नू मनवना सीगा ओदो ता लाप्रभाई दे विच असी वक्त खराब कर देता मारा सावन से केंदे होन दे सी अगर साड़े अच्छे कर्म होन साड़ा ख्याल बचपने जुआनी दे विच संत मत दे विच आजावे ओदो ख्याल काट दुनिया विच फैलया होन दा है असी कमाई बड़ी असानी नाड़ कर सकते हैं और अपने अंदर जाके अपना मक्सिद पूरा कर सकते हैं लेकन जद बड़ापा होन दा है सानु पता ही है ख्याल जेड़ा है बहुत जादे दुनिया विच फैल जन दा है अकठा कर दे हैं फेर फैल जन दा है कदे पोत दा ख्याल कदे पोते दा ख्याल कदे दोते दा ख्याल कदे कौमा मजवा दा ख्याल एस वा प्रमात्मा सानु प्यार देनाड समझेंदे है कि सार्यां वस्तुआ जिनियां होंदियां दुखदाई होंदियां है अगर प्रमात्मा सानु चंगे तो चंगा कोई तान दौलत दे दे अच्छी वड़ात दे दे ओधा भी सानु डर लगया रहेंदा है अच्छी इजित मिल जावे उनु खुस जानदा डग लगया है अच्छी पूजीशन मिल जावे और ओवी सानु दिन रात बेट चैन होई रेने है कि ते खुस ना जावे महात्मा दस्दे है सुखदी तलाश वेच जगा जगा सी मारे फिरदे हैं दिल दे वेच ख्याल हुंदा है शैत शादी हो जावे फिर सुखदा सा आएगा शान्ती आएगी बीवी मिल जाएगी सानु पता ही है जद बीवी रेनार को बेतफ़ा की हो जन्दी है कोई अपाओ आ जन्दा है एक दूसरे दिखते ओही कर नर्क बनके बह जन्दा है जिस सुख जिस शादी चोंसी सुख समीदे सी के कई कई दफ़ा उख नर्क बनके रह जन्दा है इससे तरह जद उडाद हुंदी है पार्टियां कर दे हैं असी योदों बहुत सारिया मठियान्यां वंड़ते हैं अइथो तक के बच्चे दे जेव देखते कई दफ़ा सोने दी सलाई दे नार असी ओम लखोने हैं होर भी कई दफ़ा लोक ससंगी साड़े सत्कुरू दा नाम लखोंदे हैं लेकन थ्वाननूं पता ही है कि एक कोई सोने दिया सुलाईया नार लखोंडे नार कोई बच्चे दा सबानी तब दील हुंदा गा कोई ओधी जवान दे अंदर मठास नहीं आ जान दीगी ओ जो कुश है सो है जद ओही बच्चा नलैक निकड़ जन्दा है कहे कार माता पिता दे नहीं हुंदा गा माता पिता वासे कितना दुख हो जन्दा है अगर प्रमातमा दा पाना ओस बच्चे नूं ओबापस बलालवे किस तरह माता पिता जड़े है सारी जिन्दी रोंदे चीन दे चीक दे च चारे वक्त कर दे हैं सो उन्हानों पुछो जिना दे जुआन बच्चे इस संसार नू छट जांदे है कि यो सब्खे है इससे तरह तंदालत दौलत होंदा है असी सोच दें है फुले नहीं समौंदेगे कि असी शैयत कोई अकल बंद हैं लेकन महात्मा सानू प्यारना उग्त करदीगी जदोन वसी इन्यों अकथ्छी कर दे हैं उद्ह का दे बड़े दुह게 मसीब ताहुणियाँ पेंदीया है बड़े पीम्तियासोल करने पैंदेया है और जानलत हो लेकिशOT कर द दी इससे तरह साड़ा मन सोच दा है कि शैद हकूमत दे अंदर नशा होएगा सुख होएगा शान्ती होएगी असे हकूमत हासल करना वास्ते अड़ी चोटी जा जोर लादने है सानु पता है हकूमत जबी जड़ी है ए इस सुखा दि छेजा है ए वी कोई सोखा जाका मनी हुनदा जदो सानु हकूमत मिले जान्ती है लोग साड़े गलाँ दे विचे ख安全 हार पॉम्दीय Wait कियोंके दुनिया ऐसी है कि चठधे सुरिजुने इसलाम करदे है जडों हकोमत हत्धे विचे निक्र जन दी है औधों की ए ओ हुई लोक हुन्दे है अधिये साड़ी अखवारां गे अंदर निटी रोल दे है पहला जिसनों सी सुख समझ दे सां फिर पता लगया कि उस दे अंदर कितने दुख कितनी आं मसीबता है यह थे भी दुनियादार बस नहीं कर देगे जदों हकूमत वाड़यां दा तक्ता दूसरी पाल्टी पल्ट दिंदी है उन्ना वचारया नू गोड़यां दा शिकार बा मात्री है यह दे विच सुख कित्धे है महात्मा सानु दस्दे है कि जाद असी दुखां दी नगरी दे विच आ चुके हैं यह थे सुखां दी यह सी कोशिश कर दे हैं महात्मा केंदे है तुसी किसे पास से निगा मार के देख लो केड़ा यह थे सुखी है तुसी जाके कं पड़ानी हंदागा और ओस्तों बात तुसी जाके हश्पताल दिद्र निगा मार के देखो कि उथ्चे तुसी लिए बंपार्णय चीखां सुनके देखो पकारां सुनके आगे कहड़ियां दा टेर बने पे हैं इससे तरह तुसे सिम्शान पूमिया दे अंदर जाके लोकान रोंदया नू देखो जिन्ना दे रिष्ट्यदार पैन प्रा उन्हादा साथ शड़ जांदे हैं उन्हादी चीखों पकार सुनके दा देखो कि किते हैं सो किते हैं शान्त मन्ने नौ सोईजन जाए औरी कर्मन लेखे लाए और सो सुखिया जिस नाम अधार कौन सुखा है इनू शान्ती है जिस दी सुरत जिस दी आत्मा नाम दे नाल लग जांदी है शब्द दे नाल जुड जांदी है क्योंकि दुख सुख ब्यापत नहीं यहां आत्म राम प्र मस्द होगी है अपने करनु पुलगी है महात्मा आत्मा नो तोता करके बयान कर दे है गुरु नानक देव जी महराज ए जिसम नो पिंजरा करके बयान कर दे है एस पिंजरे ना ए आत्मा प्यार पाके जिस समाज वेच जनम लेंदी है उससे समाज दी बोली बोल दी है कदे हिंदुमां दे समाज चाओंदी है कदे मुस्लमाना दे समाज चाओंदी है कदे पसु पंची दे समाज वे चाओंदी है जे समाज वे चाओंदी है उत्थों दे पिंजरे नारी ये इस दा प्यार होंदा है और उत्थों दी बोली नारी इसनों प्यार होंदा है एस वास जिए दा प्यार शड़े साथ शड़े और अणहद शब्द दा चोगा चुगे उड़ात एका वार एक वारी संसार विचावे ए जमण मरदे कर्मान देविच्छों उजाद हो सक दी है इना पिंज्रियां चो उजाद हो सक दी है सुआल पैदा हुंद है क्यों जड़ा अनहद शब्द है और जिस दी कोई हद नी कोई लिमिट नी ओ दिन रात साधी अंदर थो नुकारां दे रहा है तोना लिखन विछ चाउंदा ना पड़न विच आओंदा ना बोलन विच आँदा है एस वासुत आ बिना लिखेया कनून है बिना लिखी बोली पाशा है गुरु सह पड़ानिया हैं परहें संती हैं मदमिया मदमा है बैखरी है एक औहाए कि जोगी जन्ण हिर्दे देविचे हलारदी तरह अठोंदे है और एक असी जवान ना बोलते हैं क्योंकि एक दूसरे दे प्रपाव या असी जवान दे नारी समझा सकते हैं इस चारे बाणियां लेकरण पड़न दे विचाउनियां है एस वास से आप कहें दिया इन अनु नाम भी खबर नीगी और नाम तो बेखबर है आप कहें दिया तेरियां खाणी चार खाणियां है अंडज है जेर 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 से तुझ है उतपुझ है आप कहें लगे एक ओ खाणी है जेड़ी अंड़ी अंड़ी तो पैदा हुंदी है एक जेर तो पैदा हुंदी है और बंसबती जड़ी है सानु पता ही है जमीन देवेच उगदी है इससे तरह बहुत सारे जीब मौसम दी तबदीली देना पैदा हन्दे है जिस तरह जुआ, बीर, बौटियां वगएरा हन्दियां है इस वासे महातमा कहन दे है चार बाणिया चार खाणियां जड़ीयां हन ये नाम दे इना नूँ खबर नी बलके एक परमदे विच है जाद असी इना नूँ पढ़ देया हैं सोच देया हैं जा इना खाणियां दे अंदर जाके जन्म लेने हैं असी कदे भी परमातमा नूँ नी मिल सक देगे मारा सावन सिंकेंदे हुंदे सीगे कि थ्वानू अनसान दा जामा मिलिया है तुसी ये जामे तो पूरा फैदा अठाओ आजदा का मकल ते ना चड़ो ऐसा ना हो वे किसी इसी जगा जाके जन्म हो जावे जित्ते असी परमात इसी देख लो कि पसूदे जामेविच शोख होएगा शान्ती होएगी किस तरह उन्हा वचार माता है दर्द के Mixon नहीं जामे देविच बदफैलियां कीती हैं और लापरवाही कीती क्योंकि इसी जाद दुनिया देविच आउने हैं असी एक कहने है आज जग मिठा अगला कन डिठा ए जिड़ा ख्याल है एक क्राय पौण वाड़ा है महात्मा दास्दे ए दुनिया दे अंदर अन्ना अन्य दा अगू है एस वास्ते सानु कौन रस्ता दसे सो महात्मा सानु एस समझाण वास्ते संसार दे उत्ते हैं वो किसी दा समाज तोड़न वास्ते नहीं यहूंदे कोई नमा बनावन वास्ते नहीं यहूंदेगे किसे दियो निंदिया जा चुबली नहीं कर देगे महात्मा शिर्फ सनु प्रमात्मा दे मतलग दस्दिया के साधी आत्मा उस प्रमात्मा दी अन्स है उस प्रमात्मा दो विछड के मन और माया दे जाल विच फसगी आपने करणू पुलगी है और थ्वाणू जड़ा मन है एक राहे पाई फिरदा है काम प्रोध लो मोहुंकार दे जिसना उसनों साफ करन फेर वियो तो वीदा कम कर दे जिस तरह तो विनों वश्वाश हुंदा है कि मैं एस दे विचों सफ़ाइदी कपड़े जो जुरूर कड़ लूँगा बेशक तेली दा है या जेंटल मेहन दा है उन पता है अगर जेंटल मेहन दा कपड़ा है जिसना तो भी ओ लेनों अनकार नहीं करदागा एस वास से महात्मा सानु प्यार दे नार दस दे है कि उनना नू पता है कि काम क्रोध दियां मेला दे थले शुद आत्मा भी है और जाद सी इसनू नाम शबदा पेद दे मागे जिमें जिमें कमाई करेगा कुश्ता उस हो जन्दी है मैं लथनी शुरू हो जन्दी है को संत्सद्ग्रु अपनी द्या करदे हैै क्योंके सारे करम ससंगीरी नू सद्ग्रु नीच कऊंदे जरूर अपनी द्या मेहिर करदे रेंदे है जीड है कही वारी अपनी जिंदर D वीच वाके देख़दा 158 और केंदा व मार्वा शक्या पन्ना एक सौना तेर्याँ खानी तेर्याँ पानी मिन्ना वैर्षभ पर्म कुदानी गुर सेवा दे हर नौन पाया के मैं संत गुर कुवे ना खावनिया एक बड़ी सोच समीदी गल है जा संत एक एंदे है के नाम गुरु दी सेवा करके मिल दा है एस ख्याल नौन बड़ा सोच सम्झे ना सोचन दी लोड हुंदी है के असी अनसानी जामेच ता आजाए हुए है का दसी सेवा कीती गुरु दी नाम सानौ मिल गया है कई दफा संत एंदे कुड़ी आउने नाम दे दे है एक ख्याल एस सेवा असी किसे जनम विच मारा सावन से केंदे हुंदे कि पिछले जनमा विच कोई सेवा किस तरह दी कीती हुंदी है या ता पसू बढ़के संतां दे थले जाके स्वारीदा कम करे आए या कोई फड़ बढ़के द्रक्तना लगके संतां दी रसना दे चड़गे या कोई दातन बढ़के उना दी रसना दे उते चड़गे उना दी सेवा करे आए और जो तो कोई संतां दी संपर्क दे विच जीव आ जन्दा है उनसानी जामे तो थले नी जन्दागा और गुरू जुरूर मिलदा उनाम जुरूर दिन्दा है कबीर सहीव कहिंदे है गुरू सेवा ते पगत कमाई तव ए मानस देही पाई ए मानस दी देही सानू तद मिली असी गुरू दी सेवा कीती ए प्रमात्मा ने ओ सेवा दा सानू अनाम दिता है आप कहेंदे पजो गोविंद पूल मत जाओ मानस जन्म का एही लाहो हुन थ्वानू एस दा लाहा खटना जाई चाहिदा है एस जन्म दे विचा के जिस मकसद नू आए हो उनू तुसी पोलना जाओ क्योंकि तुआनू एस मकसद वास से दिता है के नाम तुसी जपो अपने कर पहुंच जाओ एस वास से आप कहेंदे गुर सेवा दे उते जन्म ने कीती उननू नाम मिल जान्दा है गुरू तो बगैर नाम मिलन्दा स्वाली पैदा नहीं होंदा गा एस वास से महात्मा पैयारना कहेंदे है गुरू दी सेवा मुख्रकी है गुरू दी सेवा तो पाव के उना दी दसी होई जुगती मताबक शब्द नाम दी कमाई करनी है मारा सावन सिंगनू आम लोग पुषदे हुंदे सी जी सानू कोई सेवा दसो गुरू कहेंदे हुंदे सी मेरे वास्ते पजन करके लियाओ यही मेरी सेवा है एस वास्ते आप पैयारना कहेंदे है कि एस सेवा करो तुसी ताई तुसी सत्गुरू तो नाम हासल कर सकते है सतगरु ने द्या करके सानु नाम दे पास पहुंचन दा रस्ता बताया है के वहें तुसे अगर एस तरह बैठोंगे फैले होए ख्याल नू अकठा करोंगे तुसे नाम दे पास पहुंच जाओंगे मैं थो नू ले जाओंगा जद भी थोड़ा ख्याल इस जगा दे उते आएगा आप कहेंदे नाम रहे चवथे पद माही तूं टूंडे तरलोकी माही इस दुनिया दे वेच संत सानू रस्ता दस्दे नाम नू पौन दा और नाम दा जड़ा खजाना है जो सानू अंदर लाए जन दे सचखन दे वेच उस देओं मालक बढ़ा दूंदे है बारस बढ़ा दूंदे है जयदात जद भी मिलेगी बापदी मिलेगी साड़ा जड़ा पिता सत्गुरु होंदा है उस सच्छन दा मालक होंदा है तो प्रमात्मा दा कारकुन होंदा है असी भी ओधी जैदा दे जाके वार्स बन जानने है असी भी बात्चा बन जानने है एस वास्ते पहला संत सद्गुरू शानु ससंग बारी संगता साड़े उत्य की असर होंदा है कि जिन्यावे खोटीया आता होंदिया है असी ससंगते वेचि चैड़्या शुरू कर देने है जदस ये खोटिया पैडिया आतना शड़ दे हैं आत्मा साधी प्योर और पिवित्र हो जन्दी है फेर की है कि शबद नाम दे नाल जुड जन्दी है अगे फिर अंतरी ससंग भी जड़े प्रेमी जन्दे है उन्ना नुग पता है कि गुरु अंतरी ससंग भी अपनिया आत्मा नो हमेशा दे है एदे विच कोई शक नहीं जड़े अंदर जन्दे है उग बहुत सारे ससंगिया नूँ पहुंचिया होया नूँ आप दे अंदर देख दे है केड़े केड़े ओस संगनों भी नसीव कर दे है एक साड़ा बाहरला से संग है एक अंतरी से संग है एक जड़ा नाम शबदा रस्ता सानु सद्गुरू बाहर दे है एक सानु ओ नाम शबद अंदर जाके दे है क्योंकि बाहर जो दुनिया है इने विच सानु रस्ता और सादम दस्या जाना है एस वासे महातमा प्यार देनार सानु समझाओं देया जदसी गुरू दी दस्य हुई जुगती दी सेवा कर देया है और ओ साध्ये गे नामदा खजाना जिड़ा है फोल देना है अंदर जाके शक नी रहेंदागा अंदर ला जो मार गहा है वो कताब दी तरह खुल जागा है जी किटेन rates कि व सूमयार गहा है खुल आप केंदे गया जो प्रमातमा दी पगदी करदेंगा प्रमातमा दी याद airline ही आज सी नाद कुठ गृबान जानने घंलेम्हार जानने हैं क्योंके उन्हाने साधी अंदर अमरताद नाम पर्या हुइं साधे- मन दे विच वसाद ता क्योंकि सत्गुरु दी जड़ी प्रमात्मा दी पगती है गुरु ही करदा है क्योंकि वो जुड़या होया है एस वास्ते असीता अजे प्रैक्टिस कर रहे हैं मारा सावन से कहिंदे हुंदे सीगे कि एक कमार पात्षादी कचैरी दे अंदर महलां दे अंदर परेता सेटन वास्ते उदी ड्यूटी लगी वो अपनियां गदियां रेते देना लादिके लेई जान्दा सी गा और अस्ते दे वेचे करदा जान्दा सी चल पैणों चलो बीबी चलो पैण चलो बीबी किसे ने पुछया एता गदियां है इना नू तु पैण और बीबी कहना है वो कहने लगया कि मैं बादशादे महला में जाना है उत्ते राणियां उन्हान या लड़कियां है और असी अजाद लोग होने हैं मता कोई गंदा लफज पैड़ा लफज मुझे निकड़ जावे मैं प्रेक्टिस कर रहे हैं ताकि उत्ते मेरे मुझे चंग देविच्व निकले सो महात्मा साननों बड़े जुकती देनाड क्यार देनाड सम्झे जाओंदे हैं तो आप कहिंदे हैं मैं उस्तों कुर्बान जानना हैं बलेहार जानना हैं उन्हें मेरे उत्ते इन्हा सान कीता के पुल्ले पठके नूं नाम शब्द देनाड जोड़ हुआरी योवारी हर से ती जित लावनियां हर सज्जा गुर्फगती पाया है सहजे मन वसावनियां हुण आप कहिंदे है कि एक इसे समाई दी या हकुमत दी सहता नाड असे उस प्रमात्मा नूं पाने सक देगे एनू जदों भी असे प्रमात्मा नूं पूणा है गुरु दी पगती गुरु दी द्या दे नाड़ी पा सक दे हैं आप सक दे नाड़ी पाये थेदे मान वसावनियां सत्र गुरु से इंतां सब किछ पाये यही मन सा खर लगे तेहा खल पाये महात्मा सानू दस्दे है कि हाथी दी पाउं में सब दे पाउं आ जन्दे है अगर असी गुरु दी पगती करिए देवी देवते सारे साड़े दे खुश हो जन्दे है आप कहिं दे है स्वामी जी माराई दी बानी है कि गुर राजी तो करता राजी कर्म काल की चले न बाजी अगर गुरु राजी यह त पगवान वी खुश है और कोई साड़ा बुरा करम अगर आउंदा है, साड़ा आपना कीता, उस दे अंदर असी कब्राउंदे नी, क्योंकि नाम जब के साड़ी आत्मा बलवान हो जान दी है, अब आसी आदमी दुखांदा मकावला खड़े मथे कर लेंदा है, क्योंकि उन्हों पता है, मन अगर तेराई करम है, तू सोच पजन कर कटे आजाएगा, एस वास से आप कहने दे हैं कि गुरू दी पक्ती वेच्छ सब कुशी आजंदा है, तो आप कहने दे कि सत्गुरू दी सेवा तो मतवल पजन करें, तो जेड़ी मनशा है, वही सत्गुरू दिन दा है, क्योंकि मारा सार याँ चीज़ां तो वहां जे रह जाने एक मिल जाए गी उते होर बढ़ी चीज़ां दी कमी हुंदी है आप मसाल देके समझाओं दे हुंदे सी किसे कोई राजा वलाय दी अंदर गया सार या राणिया ने उन्हों कहला पेजिया कि मेरे वास्ते ए शिंगार दी चीज़ लियाई मेरे वास्ते ए चीज़ शिंगार दी लियाई एक जड़ी शोटी राणि सी सार या राणिया दी नजर वेच उपगली सी उसने एक अहलाब पेज़ा कि स्वामी जी किसे वस्तुदी जरूरत नहीं सिर्फ थ्वाड़ी जरूरत है राजे ने जो भी पत्तर टेलीफून वगएरा थे कहा सी सब दियां चीजां लेके आ गया एक एक करके चीज उना दे करामच पचा देती जिस राणी ने एक या सिगा कि स्वामी जी मैंनो थ्वाड़ी जरूरत है थ्वाड़ी लोड़ है तुसी आ जाओ राजा उस राणी दे करे खुद जाकर बैठ गया उन्हों तुसी खुदी सोच सकते हो के जित्थे राजा उथे केड़िया चीजां दी कमी है उथे सब कुछी हो जन्दी है अगर असी गुरू दी पगती करांगे गुरू नो आप दे अंदर परिग्ट कर लांगे क्या जिस चीज जरूरत है वो गुरु खुद ही देखेगा वो गुरु अपने आप ही करेगा क्योंकि उन्हों सारा फिक्र हुंदा है इस वास से आप कहने दे कि जो मनसा करके जो मंगा ठाकर आपने ते सोई सोई देवा लेकर असे ठाकर ताहीं पहुंचता करेगे तुसी पहुंच करके एक वारी बिना मंगे देदेगा साथ गुरु सीरेतां सब किछ पाए तेरी मनसा कर लगे तेहा पन पाए सद्गुरु ने प्रमात्मानों अपनी ओपर महर्बान कर लेया उन्हों अपने प्यार वेच वस वेच कर लिया है इस जितनी या भी दुनिया दा समान है इस सारा ही उस प्रमात्मा दा पैदा किता होया है इस वास्ते उस तो बाहर केड़ी चीज है वो सब कुशी उस दा है तो आप प्यार ना केंदे है सानु सत्गुरु दे पगती कर लेगे सब कुशी पले पैजान दा है दात्र गुरु दाता सबना तुका उरे पागर नारियां तिर्मन मैदां पिक्वन ज्याए अंतर मैलागी बोदु जैपाई इस वाशते से मन ज्याए अंतर मैलना लिप्रय अरहें ब्रण ना कर देना अब्यास कर देनी पिट्र होनग वस्ते सोच देवी नहीं होना तक इह सीका supports आपके अंदिया या प्रमातमा दी पगती दी तरफ नहीं लगदागा कद ये किसे पासे दुड़ें ट है? ये स्वासे आपके इंदया ये मैला है सिंभर नीचनु पवित्र कर सकता है क्योंidar कर सकता है ये एमन मैला एकना सहाई अंतर मेल दागी गोदू जय पाए साथ तीरत शंतर फवेहं कारी और मधिरे हमें पद लावरियां अंतर मेर ता साथे मन नू अंदर लगी हुई है काम दी मेल है, क्रोद दी मेल है, लोब दी मेल है, हंकार दी मेल है और मेल उतारन दा साथा साथन की है असी तीरत था दे उते जाने है महात्मा किसे तीरत दी निद्या नहीं कर दे सच्याई बताउंदे है पानी चाए आपना है चाए प्राया है चाए नहरदा है चाए समुंदरदा है चाए ओह किसे द्रियादा है ओह सिर्फ बदंदी मेली साफ कर सकदा है एस तो वद तो कुछ भी नहीं करदागा गुरु नानक साहिव केंदे पाप करे पंचा के वसरे तीरत नाये कहे सब उत्रे बहुर कमावा होयन संक जम पर बाद खड़े का लंक पाप ता इन पंजा डाकुआ दे आखे लाके करदा है उन तीरत नाके आप ही कहे देना उत्र गे है जद फेर बस्ती दे अंदर होंदा है ओही काम ओही क्रोथ ओही मेडा फेर है जम आके संगी पकड़ लेंदे है पेहंकार करदा है के मैं तीरत करे आया है मैं मैं लाया हैं संत केंदे लाके लाके नहीं आया लाके आगया है कबीर सहीव केंदे है गंगा तीर जे कर करें पीमे निर्मल नीर बिन हर पगत न मुगत होएं यहों कत रहे कबीर कबीर सहीव केंदे है तुसी ठंडे दिल ना सोचो अशनान करना ता किसे पासे रह गया अगर तुसी ओस तीर्थ दे उते करके उना अपना लो और ओज ओस तीर्थ दा पाणी पीना के उना शुरू कर देओ फिर भी पकती नाम तो बगैर तुसी मुगत नहीं हो सकतेगे किबीर सहिव कहें दे सिठह दे दिल न देखो जेडर जी जनतू उते वस्तव है कि उना शानती है कि उपस तीर्थ नात्या जेगत हौग्या नितनेत मेंड़क नेवह जैसे मेंडक तैसे उनर फिर फिर जो नियाँ है वो थे डड़ू, मच्छियां, कितने एकबीर से विकेंदे वो था रोज़ पाणी दे विचेरेंदे है कोई बारान साल तो नहीं जानदे कोई छे मीन्या तो नहीं जानदे वो था चोवी कंटी विचेरेंदे है अगर वो नहीं मुगत होंदे असी की आसलाई वेठे हैं महात्मा किसे दी निद्यानी कर दे ओता सच्याई बताऊंदे है कि असी किस तरह मुप्त होना है वो कहिन दे है कि कोट तीर्थ मजन इशनाना इस कल में मेल परी जाए गुरू नानक साव कहिन दे क्रोडा भी तीर्थ क्यों ना कर लो इस कल में मेल परी जाए साथ संग जो हर गुन गावे सो निर्मल कर ली जाए तुसी किसे कमाई वाड़े महात्मा नो मिलो नाम शबदा पेद लो और कमाई करो ताँ तुसी आत्मा नो निर्मल कर सक दे हो फियोर कर सकने हो इस वास सिढ भी तीर्थ करे आए तुसी देख लो जिनने भी लोग तीर्थ याकरदे है सब कुछ कर दे है तो सारी जिंदगी विचारे एही कहिन दे इस catastrophe आयन्य तीर्थ करे आए इस्य आयन्य करे आए और उत्थे जाके भी तुसी देख लो मैं कल दस्या सीगा कि किते उत्थे बहुत सारे सिनमे हुंदे है ये तो पैसा कठा कर लेना है उत्थे जाके सिनमे के वाड़ जाना है उत्थे त्वाड़े शेरां देविच है तो महात्मा प्यारना केंदे है कि उत्थे भी एक समाज, दूसरे समाज में बुरा पला कह रहा है, किते शान्ती है, किते त्रिपती है, तो महातमा कहने दिया, तीर्थ जिड़ा है, वो थ्वाड़ा सरीर है, थ्वाड़े अंदर पर महातमा ने मुपदस स्रोबर रखे, नेर जिड़ी है, वो खत्म हो जाए जेगे जे किस तरह फैले होए ख्याल नू तीसरे तिलती अकागर करना है जदो असी अपने ख्याल नू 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 द्वारें तो देविच पठकन दी आदत पादने हैं खुल देदने हैं असी आपनी बहुत सारी शक्ती है जड़ी उसनू खत्म कर रहे हैं सो महात्मा साड़ी उस गई होई शक्ती नू फेर बाप स्रियोन वास्ते कहिंदे है कि वार वार तुसी अपने मन नू एस जगाँ अकागर करो क्योंकि साड़ी मन और आत्मा दी एही सीट है और एही साड़ा आखरी सफरता जड़ा बुहा है एत्तु खुलना है और एत्तु साड़ा श्तफर जड़ा है शुरू हुंदा है इस वास से आप कहिंदे है कि इस तरह थोड़ी मेल जाएगी तुसी अंदर पहुंचो अपनी आत्मा तो अस्तूल सुक्षम कार्ण पिन्ने पढ़ दे ले लाके दसमें द्वार दे विच पहुंचो उत्थे अम्मर्त सर है जी दे विच नौना साड़ी जन्मा जन्मात्रां दी मेल ले जन्दी है गुरू अर्जन देव जी माराज एक थां कहिंदे है गोर सत्थ गुर का जो सिख अखाए सो पलके उठार नाम ते आवाए उद्दम करे पलके परपाती अशनान करे अम्रत सर नावाए आप कहने जी दा गुरू से जिकर कर दे है और गुरू अमर देव जी मारा जिकर कर दे है जीड़ा बार अमरत सर है ओस दी नीम गुरू राम दास ने रखी और गुरू अरजन देव ने उसनों कंपलीट कीता सीगा लेकन ए शब्द जीड़ा है मैं बोल दा है आप कहने सच्चा अमर तो प्राव थोड़ी दे और व्यूद देविच प्रमात्मा ने रख्या हुए है एस वास्ते संत महात्मा सानू केंदे अगर मैं लौन यह तो तुसी उत्थे पहुंचो जी हत्गुरु से सामल जाए कीवत मरे हर्शयों चितलाए हर निर्मदन सच मेल न लगे हट लगे मेल लगवाबनियां उन आप कहेंदे है के ओ प्रमात्मा ता प्योर है प्वित्र है साड़ी आत्मा भी उस दी अन्स है ओ भी प्योर और प्वित्र है सानु पता ही है के जद पानी समंदर दे विच्चों बखारात बनके उड़दा है ओ बिलकुल साफ होंदा है जद बदड़ा दे विच्चों बरसात बनके जमीन ते होंदा है फिर भी बिलकुल साफ प्योर होंदा है लेकन ओही पानी जाए जमीन ते गर जानदा है गंदिय है और बोखारात बनके उड़दा है बदला विच जाके समाज जन्दा है फिर उस पानी नूँ पता लगदा है के गंदता कोई होर चीज सी मैं ता पहला वी प्योर सी हुन वी प्योर है इस से तरह साधी आत्मा जदो शबद नाम देनाल जुड़ जन्दी है बापस अपने कर पहुन जन्दी है इस नूँ फेर पता लगदा है के मैं ता पहला वी प्योर से उस प्रमातमा दी अनुस से मैं हुन वी प्योर है मैं ता एमें इंदरियां दे पोगां विशे बकारां दे विच फसके मेली होगी अपने करनों पुल के ठेड़े ठोक रांखा दियां दुख का है वो प्रमातमा ने साड़े अंदर रख्या होया है वो शब्द नाम दी कमाई है जी हार निर्मलं साच मैल न लगे साच लगे मैल अगवारियां बाय गुरू है अंधर पुबारा होना आप कहेंदे है जिन्नाचर सानु शब्द सुरूपी शब्द अव्यासी महातमा नी मिलदा गा ओ सानु जो तना दान पबनी करूंदा गा असी अंधे आये है और अंधे ये थे फिर्दे है क्योंकि दुनिया दे अंदर अंदे दा आगू है बुले शा कहिंदा है बुले आ ये थे बहुत अन्ने ना साधी कोई कदर पशाणे ना सानु कोई मन्ने सान्ते थे अंधे दुनिया दे विचे आये हुंदे है दुनिया नु पतानी गा के की तागत है की वस्तू है साधे उत्ते एक की रहमत करनवास से आये है की साधे नाले प्यार करनवास से आये है हमदर दी करनवास से आये है लेकन असी सानु मन्दी यैर इस तरह दी चिडा देगे गुरु नानक नू लोकाने कराया क्या कमळा क्या और उन्हु एक पेंड़ दे अंदर कसूर दे अलाके देवेच रात नी कटण देती सी गी के ए चंगा आप देशी नी करदागा तुसी गुरु गुविंसिंग देशी पढ़के देखलो उन्हादे मसूम बचयानू निया देगे चेचन देता और खुद उन्हादा करकाट लूट लेया उन्हाद नू किड़ा अरामना बैठन देता उन्हादे मगरवी फोजान लाई रखिया गुरु तेग बहादर सैदी इश्ची पढ़के देखलो किस तरा ओस वक्कत दी हकूमत ने आपनू दुनिया द महात्मा ने कोई बुरी गल कई सीगी उता रह्मत करन वासी आये सीगे इसे तुर्ण सूर्दी खल लाद पथर मार्वार मार याग्या संस्तब रूदिधि खल लादिधि इसा मसीह नूँ जोंदे नूँ सूरी दे उते चख देता सो महात्मा कहँंदी है की उता बड़ा र अब जना कोई प्रमात्मानों याद करे कर सकता है और उस विड़े उकेंदे सी ए अंग्रेजां दे राज दी खुबी है असे खुला से संग कर रहे हैं नहीं ता असे भी उकेंदे उन्दे सी पिछले संता दी तरह परखे जांदे क्यों के एक क्यों दुख दिता गया इस जि अगर सानु कोई हटंदा है जाओंदा है आज फेर सी उस दे नाल दुश्मन बन जानने है उदी जान ले नवास से त्यार हो जानने है ए गरंट सैफ जिस दी आपा बानी पढ़ दे हैं गुरू अरजन देव ने लिखे आ सीगा और बानी सारे महात्मा दी उनना ने अकठी कीती लेकन उस वक्त दी हकूम ये इस दी टलीम ते चलिये तो मजवां दा गुजैसी कोई नहीं के ता सारे मजवां दा प्यार पैदा कर दिया सब नू एक बढ़ंदी है ये सवासत से ता कहैंदे है कि जड़ी आतमा है उस सारे यह ल्यांदे अंदर एककूई है उस से तत्व दा ओप्रमात्मा है और सा अज लोग जिन्ना ने लिखी उन्ना नु बुरा पला पला कैंदे रें जिडे आज बारी दे परिचार कर देयां। दुश्मनी कीती सी उननों टिकल नहीं जता सी गा उनना लोकां दे भी पाग जागे वो मारा सावन सिंग तो नाम लेया ससंग चाहे वो लोक बाणी निया तोकां सुनके रोण लगे पेशी गे उस वकत माश्र तारा सिंग जो सिखा दा अच्छा आगू सी गा और उद्म सिंग नागो का माराजी नों मिल नवास दे गए उनना दे नाड़ों ना अच्छा सब परक सी गा ओवी बाणी जद डोगरे लोक सुनदे देखे रोंदे देखे कैन लगे माराजी इनना डोगरे राजपूता नों पत्थर पूजन बड़ा बाणी दे नाड़ प्यार है उसी बड़ी बाणी समझाई है माराज सावन सिंग हस के कैन लगे भी देखो बाणी दे लड़ मेला देते है हुन कड़े कच करचेरे पोणे ए थोड़ा कम है सो महात्मा जड़े है ओ बाणी नों प्यार दे नाड़ समझाऊंदे है दस्दे है के बाणी भई आचीज है आए कह रही है जद माराज सावन सिंग जी सानू बाणी दी उच्चता दस्दे ह साथ सांग दे वेच बैठे लोग उभी उपन दे सीगे सो एस वास से महात्मा प्यार ना केंदे हो दस्दे हैं दे सानू बाणी दी मैं मारा याग पता लगया है सो महात्मा दी लिखी बाणी नू महात्मा दा सकता है जेड़े गुरु नानक दी स्टेज ते पहुंचे नि उन्हानू गुरु नानक दी तलीम दा की ज्यान हो सकता है जेड़े पहुंचे है उही उसला ब्यान कर सकते है उन्हानू गुरु नानक दा की परचार सीगा एसे तरह कभीर सही जेड़े सीगे उन्हान दी जेड़े तलीम नू जानेगा उत्ते पहुंचेगा उही उन्हान दिश्टा के कीडें दिश्टा कुमा है फिर दिश्टा माहे पजाविया एक आलत मुनुखी जामे दे अंदर जिना ने ला परवाही कीती गुरु को ले जाना मसूस ना कीता गुरु दा केहा ना मनना आप कहने लगे हो कितों आए बिश्टा दे विच्चों आए मादे पेट विच्चों आए जित्थे महा कश्ट दुख सीगा और फिर उत्थी जाके उन्हाने जन्म ले ले लिया तुसी देख लो मैं दस्दा होना कि लहोर दे अजयव कर विच मैं गया देख्या उस करनूं उत्थे बहुत सारियां होर भी पिक्चरां सीग्यां लेकिन एक ऐसा बुत काड़ेदा कमाल बनाया होया सीगा मादे पेट विच बच्चा वखाया गया वो उल्टा दखाया गया जैसा कि हुंदा है वो एक दो सतारा ठारा साल दी उमर सी एक कांटा में उदी करनी देखता रहा कि है अनसान इतनी तंग जगा दे विच इतना तू उल्टिया रहना है कि फिर भी प्रमात्मानों याद नी करदा गया तो तोवा नी करदा गया गुरू नानक साहिव कहन दे मुख तला पैर उपरे वस एस वास से आप कहीं दे ओ लोग जडे अनसानी जम्नेश लापर वन्या करदे है, को की है बिष्टा दे विचे ओंदे है, बिष्टा दे विचे फिर जाके जनम ले लेंदे है, ज़्ब मौत होंदी है तर्मराइ दे दूत पकड़ के कनो ले जन सनने है, फिर जन्म हुंदा है फिर तर्मराई दे दूत हुंदे है उन्हादी पेशी हमेशे हुंदी रेंदी है जी दी नित पेशी अदालत दे अंदर खुई उस दी इजित है इस वाग से आप कहने जी एक उन्हादी है जीड़े पक्ती नहीं कर दे अन्सानी जामें दे विच अतियाचार कर दे है तो गुरु सहिव गुरु नानक सहिव ड्राउन वाग से गलाने कहने देगे वो कहने नानक दास मुखते जो बोला इहां उहां सच होगा है मैं जो बोल किना दी सेवा करनी है किना दी पूजा करनी है किना दा नाम जपना लिया हुए कहने लगे जो जिन्दे जी मुक्त हो जाने है उही सानु मुक्ती दे सकते है जिड़े आप मिले है उही सानु मिला सकते है मुक्ते से वी मुक्ता हो जाने हो मैं मन का शब देखो जाने हरे जियों सच्चा से भी तूरे पाग गुर पावरियं आपे बख्चे मेल मिलाये उही पूरे पूरते नाने धवाये सच्चे नाम सचा मन सच्चा हच्च से वे दुखक भावरियं सदाह जूर पूर नाशानों गुर्चा दीहार अंसर पठानों नाने के नाम मिले भड़ियाई पूरे पूरते पावरियं गुरु नानकदेव जी माराये ने छोटे ये शबद दे अंदर गुरु मतनों संत मतनों बड़े प्यार दे नार समझा दता के किस तरह चारे खाणियां चारे बाणियां नाम दी सार नी सब परमदे अंदर है और साड़े पापां दी नविर्ती पापां दे पहेट दबी होई आत्मा नू शब्द नाम दी कमाई कर दी है और नाम सा नू पूरे सद गुरु अंदर मिल दे है जिनना दे प्रमात्मा मेहर कर दे दया कर दे है सिर्फ उन्ना नू ही पूरे गुरां दे कुडे लेंदा है और संत महात्मा किसे दी समाज तोड़न वास्ते नी यहुंदेगे ना कोई नमी बनवन वास्ते यहुंदे है ओ कोई समाजा नू दे रख्या कर दे नी यहुंदेगे बलकि ओता आत्मा दी रख्या कर दे यहुं प्रमात्मा हवा पाणी रोशनी दुनिया नो मुख़ देंदा है इससे तरह उभी कोई अपनी तलीम दी ठीस नहीं आके लोकां दी उते रख देगे तो आप प्यार दे नाड़ पेंदे है आखर दे उते आके फिर एकोई नसीद कर दे है के नाम दी कमाई करके ही सानु प्रम आए झाल झाल झाल